हर्याणा में प्री मौनसून निदस्तक दे दी हैं जिले में उसतन 17 एमेम की बारिश हुई है इसी के साथ निचले इलाको अन्निकासी नालों के आसपास बसे लोगों में बेचैनी शुरू हो गई है साथ सफाई के आभाग में पॉलतिन, प्लास्टिक के कच्रे और अन्य गंदगी से अटे नालों ने लोगों की चिंता बढ़ा दी है वही प्री मौनसून और मौनसून को लेकर ना तो नगर परिशत और ना ही जन स्वास्त विभाग के अधिकारियों ने गंभीता दिखाई जो सीवरेज और नालों की सफाई का काम प्री मौनसून शुरू होने से पहले ही शुरू हो जाना चाहिए था वेकाम प्री मौनसूम के दौरान दोनों विभागों द्वारा किया जा रहा है सोमवा रात को आई बरसात की वज़े से शहर के जादतार हिस्सों में पारी जमा हो गया है जिससे लोगों का घर से बाहाँ निकल ला दूबर हो गया है वहीं पारी निकासी नहीं होने के कारण आवगमन पूरी तरा से प्रभावित है पट्याला चौक, बालभवन रोड, सफीदो रोड, गुहाना रोड, राणी तलाप के पास मुख्य मारगो ने तलाप का रूप धारण कर लिया है यही हाल कॉलनियों में भी है जहां कॉलनियो में जल जमात के इस्तिती पैदा हो गई है अर्बन स्टेट, डिफेंस कॉलनी, स्कीम नंबर 5-6-19, गांधी नगर के हालाद बत से बत्तर नजर आ रहे है इस्कीम नंबर 5-6 और गांधी नगर में तो दरजनों वहन, निर्मान के चलते बने गड़ों में फस गए इसके मौसम में कितने मरेज आज भी जो गिर के यहों को चोटे आई है, बारा साल से तो मैं देख रहा हूँ, यहां कोई समाधान आज तक नहीं निकला है, कितने बार पाई बिचा लिए, कोई निकासी आज तक पानी की नहीं है, परसासन यही निवेदन करते हैं, कि समाध इसके मौसम में देखके चले जाकते हैं, कोई समाधान निकला है, अस्थारीय लोगों का क्याना है, कि बार बार इसकी शिकायत संबंदेत विभाग और डीसी को कर चुके हैं, यह समस्या लगभग 10 सालों से बनी हुई है, सर्फ आश्वासन मिलता है समाधान नहीं, आज त आती है, तो जवाद मिलता है कि टेंडर हो चुके है, जल्धी समाधान हो जाएगा। बैर आलब देखना होगा कि साफ सफाई और स्वच्था का दम भरने वाली सरकार इन इलागों और कॉन्यों में कई सालों से हो रहे जल्ध की इस्तिती को कैसे दूर करती है और जलबराव की समस्या की सुद लेती भी है या नहीं इन इलाकों का प्रीम मौनसून की बारिश में ये हाल है तो मौनसून की बारिश में क्या हाल होगा? बिजिंद्र कुमार, टोटल न्यूस, जीन